दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल में जहाँ पर आज हम बात करने वाले कई सारी चीजों के बारे में लेकिन सबसे पहले दोस्तों एक कल के जो यूटूब के वीडियो के लिए मैंने जो मेसेज डाला था वहाँ पर आप नेजल डालोगे तो मैंने एक मेसेज डाला था अगर आप देखोगे कि हेवीड स्टॉक जो है जितने भी हमारे मार्केट में वो सारे रेजिस्टन्स पर आ चुके और रेजिस्टन्स पर आने के बाद क्या होता है यह आपने इस एक गंटे में देख लिया य जैसे रिलाइन्स हो गया बजाज फाइन्स हो गया केमिकल के लिडर्स आई टी फार्मा बैंक सारे स्टॉक लगबग एक रेजिस्टन्स पर आ चुके थे अगर मैं एक एग्जांपल आपके सामने रखूं तो आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे अगर मैं वीकली चार्ट आपको दिखा हूँ तो ice ice bank देखे यह जो blue line आपको दिख रहा है यह आगया resistance पर बजाज finance यह आपको दिख रहा हूग गाड़ ओपर का जो ट्रेंड लाइने वहाँ पर आमने हीट किया था यह यहाँ यहाँ पर आप देखोगे कि उपर एक बजाज finance आपको resistance को क्रोस करन थे और रिजिस्टन्स पे आने के बाद होता ये कि हमें अगर उसे अगर हम मार्केट बुलिश भी अगर हमें उसे क्रॉस करना भी है तो भी वो एक अटेम में क्रॉस नहीं होगा और इसलिए आपने नो बज़े से एक फ्लैट मुमेंट देखा और दस बज़े के बाद मार्क यहां से यहां पे उसके बाद फिर से यहां पे और यह जो वीकली चार्ट आप देख रहे हैं यहां पे भी आपने एक रिजिस्टन्स देखा तो जो स्टॉक्स थे उनमें हमने रिजिस्टन्स देखा और जो निफ्टी था उसमें भी हमने रिजिस्टन्स देखा अगर आपको option chain में भी दिखाया था कि 17500 का जो resistance है यह देखें यहाँ पे वहाँ पे open interest था 1,68,000 का और उसके बाद 1,47,000 का 17600 तो दोस्तों यहाँ पे निफ्टी में जो resistance है वो है 17550 का बैंक निफ्टी में जो resistance है वो है 38250 का तो जब तक यह level cross नहीं होते तब तक आपको market में इसी तरह के one way rally देखने को नहीं मिलेगे और यहाँ पे अगर हमें हम इसे cross भी करते तो भी आपको पहले गिरावट आते हुई दिखेगी निफ्टी में जो कि हमने आज देख ली तो जब इस तरह से market उपर जाता है तो उसे गिरने के लिए कोई भी एक बज़ा चाहिए और जब हम नीचे थे 15200 पे थे 15300 पे थे तब लोग 10,000-13,000 की बात कर रहे थे लेकिन एक oversold market को उपर जाने के लिए कोई भी बज़ा है वो उसे पकड़ लेता है और उसके इसाब से buying आजाती है तो यह इस तरह का moment आज मार्केट में था तो मेरा यह मानना है दोस्तों मैंने पहले भी कहा था कि आपको buying करना है लेकिन dip में buy करना है आपको aggressively buy नहीं करना है अगर आप देखोगे तो जो level मैंने आपको दिया हुआ है 17.550 का मेरा level जरूर था लेकिन उसके पहले मैंने 17.430 का level दिया था 17.430 याने कल का high था जिसका level मैंने आपको दिया मेरा यह मानना था कि 17.430 अगर cross हो जाता है तो फिर हम वो जो बड़ा resistance है जो मांट एवरेस्ट वाला resistance है super strong resistance उसके नस्दीक चले जाएंगे इसलिए य अगर मैं बात करूँ तो 17.300 पे हमारा एक support है 17.300 अगर break हो जाता है तो हम चले जाएंगे psychological level के पास जो कि यह 17.000 तो यह दो simple level लेके मैं आपके साथ expiry में गया था और उसी levels के साथ मैंने यहाँ पे call दिये थे अगर आप देखोगे तो मैंने सुबह सिर्फ तीन call दिये थ सिर्फ तीन call दोस्तों बाकी चैनल में अगर आप देखोगे तो आपके उपर थोड़ा bombarding किया जाता है कि यहाँ पे यह call लीजिए फिर यह bank nifty का यह call लीजिए और कई सारे stock option के call और end में आपको बताया जाता है कि हमारे उसमें से 2 या 3 call थे वो jackpot हो गए अगर आप जे तक मैंने सिर्फ दो ही call दिये थे निफ्टी और bank nifty में सिर्फ दो call निफ्टी का 17500 का जो PE था वो मैंने दिया था 77 पे यह चला गया 340 पे bank nifty का 38300 का PE मैंने दिया था 216 पे यह चला गया 1050 के उपर तो लगबग मैं कह सकता हूँ कि पैसा जो ही वो पाच गुना तो हो आपने 100,500 या 200 पे बुक कर लिया तो भी मैं यह कह सकता हूँ कि एक ही दिन में आपको कम से कम 50% तक का गेन हुआ रहेगा तो यह जो 50% का गेन है यह आपको सिर्फ दो call में हुआ यहाँ पे आपको time भी मिला buy करने के लिए और आपको वहां से profit बुक करने के लिए और time मिल गया और उसके बाद अगर आप देखोगे तो जिन लोगों को profit के screenshot चाहिए जिनको मजा आता है वो देखके तो उनके लिए मैंने वो भी डाला था एक hero और zero का call मैंने डाला था 17300 की पी थी यह चला गया था 55 पे इसकी जरूरत नहीं थी क्योंकि लोगोंने पैसा कमा लिया लेकिन जो लोग बड़े ट्रेडर हैं उनके लिए मैंने डाला था कि profit के साथ थोड़ा सा risk ले सकते तो इस तरह का market और इस तरह के moment हमने लिए थे और जो second of expiry का वहाँ पे काफी volatile moment हा तो हमने उसे अवर्ड किया अगर दोस्तों आपको इसी तरह की call चाहिए सारे update लेते हो सिर्फ एक बार one time तो आपको investment ideas lifetime मिलेंगे उसमें discount भी मिलेगा और यह बहुत जल्द में इसको change करने वाला हूँ क्योंकि पिछले तीन साल से मैंने इसमें charges नहीं बड़ा है तो अभी के लिए आपके पास मोहका है आप join कर सकते जिन लोग को call check करना है वो लोग मे चार्ट को ignore किजे और सिर्फ इस week के candle को देखिए तो यह week का जो candle है वो आपको doji candle बनते हो दिखेगा डोजी का मतलब यह कि हम यहाँ पे जो बुल्स है वो exhaust हो चुके हाला कि weekly candle complete होने में अभी एक दिन बाकी है लेकिन अगर आप daily candle को भी देखोगे तो daily candle में kind of hanging man बना तो आज का जो low है हमारा वो है 17200 का मैंने आपसे कहा था कि 17300 का हमारा support है वो अगर तूटता है तो हम आजाएंगे 17200 के पास 17200 अगर तूट जाता है तो हम आजाएंगे 17000 या 16800 के पास जो लोग fall का weight कर रहे हैं उनके लिए मैं यह level दे रहा हूँ अब जो लोग यह सोच है कि market में crash आजाएगा market में बड़ा fall आजाएगा चाइना और तैवान का issue है dollar में upside आ रही है काफी जादा उपर हम जा चुके तो वो जो सारी चीजे उसके लिए भी मैंने आपको level दिया था 15700 या 15800 के आसपास हमारा एक level है जो आपको यह line दिख रहा है यह देखे यहां यह वाला line और उसके बाद आता है हमारा यह वाला line 15200 का दोस्तो मार्केट में 10,000 12,000 11,000 9,000 के level अगर कोई बात कर रहा है तो हम बात तब करेंगे जब market में 15200 का level तूटेगा जिसके लिए अभी बहुत टाइम है हम उससे बहुत जादा उपर है तो अभी के लिए मैं crash की या bloodbath या panic या फिर जो भी गिरावट के लिए आप नाम दे सकते हैं उसकी बात मैं फिलाल नहीं करूँगा मैं एक fall की बात करूँगा एक profit booking की बात करूँगा और वो तब होगा जब हम 17300 को break करेंगे एक reaction आएगा जो हमें लेके जाएगा 17200 या 17500 पे अगर वो भी break होता है याने आप देखोगे तो ये जो strong support है अगर ये break हो जाता है तो फिर हम चले जाएगे 17600 पे याने अगर आप PE के लिए buy कर रहे हो अगर आप buy बटन दबा रहे हो तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि 17300 break हो चुका है अगर आपको और भी confirmation चाहिए अगर आप ये सोच रह हैंगे 17000 के आसपास precisely अगर मैं कहूं तो 17 170 का हमने आज low बना हुआ है तो वो level अगर तूटता है तो फिर मेरा ये मानना है कि 1500 या 100 point का fall market में आ सकता है अब बात करेंगे उपर की जो लोग buy करना चाहते जो लोग dip में buy करना चाहते जो लोग trade करना चाहते जो लोग seek buy करना चाहते option buyer तो मैं उनके लिए कहूंगा कि आज का जो हमारा high उससे भी उपर जाके 17 430 अगर break हो जाता है 17 430 तो मेरा ये मानना है कि यहां से हम 17 500 के नजदीक जा सकते और 17 500, 17 550 हमारा सबसे strong resistance zone है अगर आप इस weekly chart को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहां पे यह जो candle बना है यह देखे यह multiple time अभी तक 3 बार हमने इसी candle को hit कि इसी train line को hit किया हुआ है और 3 बार हमने इसे cross नहीं किया है यह अगर मैं बात करूँ पिछले एक साल की तो आप देखोगे पिछले एक साल में हमने इस level को cross नहीं किया तो मेरा ये मानना है कि यह level अगर cross होना भी है तो भी वो एक attempt में नहीं होगा इसलिए मेरा ये मानना है कि 17.550 एक attempt में नहीं तूटेगा तो यहां से हम नीचे आ सकते और अगर हम उसे cross कर देते जब भी हम cross करेंगे तब मुझे लगता है कि हम all time high की तरफ जा रहे तो यह simple level है कोई भी आड़ा तेड़ा trend line आपक बात करतें bank nifty के बारे में दोस्तों मेरा ये मानना है कि nifty से जादा bank nifty weak strong है और अगर मैं weakness की बात करूँ तो bank nifty थोड़ा सा कम weak है क्योंकि bank nifty में already एक breakout आ चुका है नifty में breakout आने वाला है bank nifty में breakout आ चुका है और यह जो level है bank nifty में वो level है 38,300 का 38,250 और 300 का जो 50 point का zone है व यह level अगर cross हो जाता है तो हम उपर चले जाएंगे लेकिन अभी के लिए अगर मैं बात करूँ immediate resistance की तो मेरा यह मानना है कि यहां से 37,850 का zone अगर तूट जाता है तो फिर आप यहां पे 37,800 का C buy कर सकते हो और मेरा यहां पे target होगा सबसे पहले 38,000 का उसके बाद हम चले ज तो 17,750 का मेरा zone था exactly वही पे हमने closing दिया हुआ है तो इस level को break होना पड़ेगा यह level अगर comfortably break होता है तो फिर हम 37,500, 37,400, 37,300 तक जा सकते हैं और अगर मैं बड़े target की बात करूँ तो वो बड़ा target मैंने आपको already दे दिया है मैं सिर्फ उस target को trail कर रहा हूँ लेकिन मेरा य निफ्टी में 16,800 का level है वैसे bank निफ्टी में 36,000 का हमारा level है जब वो तूटेगा तब आपको एक बड़ा fall दिखेगा और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जैसे निफ्टी में 15,200 का level है जिसके बाद crash आ जाएगा बड़ा fall आ जाएगा market में बहुत ही heavy crash आ जाएगा तो वो ऐसा bank निफ्टी में हमारे लिए level है 35,000 का याने वो 2000 पॉइंट नीचे या फिर उसके भी नीचे अगर मैं कहूँ तो 34,000 का एक support है तो उसके लिए अभी time है दोस्तो तो फिलाल मैं crash की बात नहीं करूँगा निफ्टी और bank निफ्टी के बाद मैं बात करूँगा SGX न गैप डाउन होता है तो marginal गैप डाउन होने के चांसे से और ये मैं आपको इंडियन मार्केट के closing के इसाप से बता रहा हूँ अगर मान लिजे हम gap up में खुलते भी है तो भी मेरा ये मानना है कि ये gap up sold हो जाना चाहिए बजा आपके सामने ये जो trend line आप देख रहे हैं exactly उ 16,670 के आसपास हमारा weekly 20 EMA का support है तो वहां तक हम जा सकते हैं अगर हम गिरते हैं तो dollar की मैंने अलड़ी बात की थी dollar पे 80 रुपए का resistance है मेरा ये मानना था 78 75 पे हम चले जाएंगे और अभी के लिए अगर आप इस week के trend line को देखो इस candle को देखोगे तो हम exactly उसी level को touch करके bounce कर रहें तो अभी के लिए dollar की मैं बात करूँ तो मुझे लगता यहाँ पे consolidation हो रहा है और वही चलता रहेगा जब तक हम 78 या 80 दोनों में से कोई level break नहीं करेंगे तब तक मेरा इसमें कोई trend नहीं है कोई मेरा view नहीं है इसके उपर अब बात करते हैं बजाच finance के बारे में बजाच finance में जो level मैंने कल दिया था वही level मैं आपके सामने दे रहा हूँ 7350 का मेरा level है अगर ये break हो जाता है 7350 10 या 15 मिनिट का candle इसके उपर closing देता है तो हम जाएंगे सीधा all time high के पास वहाँ पे आपको कम से कम 100-100 points का moment दिखेगा लेकिन मेरा ये मानना है कि यहाँ अग profit booking होगा जो weekends होते वो थोड़ा सा profit booking करेंगे थोड़ा सा sell off करेंगे और उसके बाद हम आ सकते 800 या 790 के नजदिक अगर हम किसी भी वक्त 800 के नजदिक आते तो मेरा ये मानना है कि वहाँ पे आपको एक buying देखने को मिलेगी अभी के लिए मेरा इसमें buying करने का सला नहीं है तब तक जब तक 835 का level cross नहीं होता दोस्तों जो level मैं आपको बता रहा हूँ वहाँ पे आपका अगर आप CP buy करते हो तो आपका पैसा at least double हो सकता है तो उस तरह से मैं आपको level दे रहा हूँ बड़े level दे रहा हूँ बड़े profit के लिए Axis Bank मेरे इसाब से support पर आ चुका है अगर कोई bank support कर रहा है बैंक निफ्टी को तो वो Axis Bank रहेगा आज इसने नहीं किया लेकिन मेरा यह मानना है कि अभी यह support करेगा यह और Quotak Bank एक support पर आने की कोशिश कर रहे है consolidate कर रहे है लेकिन यहाँ पे मेरा यह मानना है कि ICSI Bank में अ सब्सक्राइब कर दिया तो हम 700 के नजदीक चले जाएंगे अब मैं ऐसे stock की बात करने वाला हूं कि जहां पे मैं trading का व्यू आपको नहीं दे रहा हूं लेकिन मेरा यह मानना है कि long term के लिए अगर आपको investment करना है तो यह stock बहुत ही बड़ी आ प्राइस पे आ चुका है फार्मा का leader है और यहां पे कोरोना में बहुत बड़ी rally आई थी उसके बाद जो यह sector ही है पूरी तरह से consolidation में चला गया है एक तरब जब लुपीन में हम इतनी बड़ी गिरावट दिख रहे हैं फार्मा में अगर आप confuse हो रहे हो कि आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं कौन सा stock buy करू मुझे buy तो करना है लेकिन कौन सा करू तो मेरे हिसाब से मेरा जो पहला priority होगा सिपला और संफार्मा की बात करूंगा मैं वह भी अच्छे stock है लेकिन doctor ready का जो risk reward हो मुझे बहुत जादा अच्छा लगता है मेरा यह मानना है कि अगर आपको buying करना है long term के लिए आ find of dragonfly doji या फिर hammer बनने की कोशिश हो रही है तो इसका high अगर break हो जाता है इस week का तो यहाँ से आपको एक बहुत बड़ा risk reward मिलेगा 4150 पे doctor ready की मैं बात कर रहा हूं इसकी बात आप tv channel पे तब सुनोगे जब यह 4300 पे जाएगा तब मैं profit book करूंगा लेकिन आज मैं यह stock नीचे आए लेकिन यह consolidate भी कर सकता है अगर मैं इसके daily candle की बात करूँ तो आप देखोगे कि आज हमने यहाँ पे एक red candle बनते हुए दिखा लेकिन वहाँ पे एक buying भी आ गई उसकी बजा यह दोस्तों क्योंकि हम एक resistance पे आये जो की strong resistance नहीं यह जितना ICSI bank या बजाज finance में हमने देखा है तो अगर हम आज का high break कर देते तो हम 2700 या 2800 तक भी जा सकते TCS TCS और बाकी IT stock में आज हमने buying आती हुए दिखी TCS में मेरा level रहेगा 3400 का इसके उपर अगर हम जाते 3415 इसके उपर अगर हम जाते तो आपको 100 या 1500 point का upside दिखेगा M&M दोस्तों पूरे Indian market में जितने भी heavyweight stock है उसमें auto sector के जो stock है उसमें मैं सबसे जादा bullish था और मैं तब bullish था जब nifty auto साड़े 9000-10,000 पे था आज ये 13000-14000 तक चला गया है क्योंकि pharma, IT, bank इन में जो rally आई है कोरोना के बाद वो auto में नहीं आई है वो अभी आ रही है तो म मेरा ये मानना था कि ये सीधा 1500 और 1600 पे जाके ही रुकेगा और इस week का अगर आप candle देखोगे तो ये बहुत जादा bullish है तो कोई एक stock है जो nifty को support कर सकता है, hold कर सकता है तो वो महिंदरान महिंदरा आप देख सकते हो लेकिन इसके लिए अगर आपको trading point of view से buy करना है तो मैं buy कर सकते हो, dip में buy कर सकते हो, आखरी stock की अगर मैं बात करूँ, आखरी दो stock तो उसमें एक है Tata Steel, Tata Steel में बहुत लोगों ने मुझे query पूचा था कि ये अच्छे खासे price पे आ चुका है और काफी split के बाद काफी सस्ते में मिल रहा है, 107 रुपे पे तो क्या हम इसे buy कर सकत otherwise मैं आपसे यही कहूँगा कि इस level पे इसको buy मत कीजे, क्योंकि हम एक बार 95-90 के नजदिक जाने वाले, अगर आपको long term के लिए buy करना है तो फिर आप buy कर सकते हो, SIP के जरीए, लेकिन अगर आपको short term के लिए buy करना है तो हम एक अच्छे खासे resistance पे आ चुके, November और उसके अगर मैं बात करूँ तो वो है Infosys, दोस्तो Infosys में भी जबर्दस buying आ रही है, उपर की तरफ हम जा रहे है, उपर मुझे 1700 के पहले कोई strong resistance नहीं लग रहा है, लेकिन अभी के लिए अगर आज का high break हो जाता है और 1610 को हम cross करते हैं, तो ही आप trading bet ले सकते हो, अगर मान की बात की थी, investment point of view, लेकिन अगर आपको एक और stock चाहिए, तो ये stock जो है, ये काफी favorite था पहले, लेकिन उसके बाद जो इसमें गिरावट आई है, उसके बाद काफी लोग जो इसमें profit book कर रहे है, काफी लोग ये सोच रहे है कि इसमें breakdown आएगा, ये काफी नीचे गिर ज याद रखे, आपको aggressively buy नहीं करना है, आपको अभी सिर्फ buy करना है, और 5-10% का आपको dip मिले, तो फिर आप दुबारा buy कर सकते हैं, actual जो breakout है, बड़ा breakout वो तब आएगा जब हम 200 के level के ऊपर चले जाएंगे, अगर हम 200 पे जाते हैं, तो हम सिर्फ 300 पे जाके नहीं रूखे तो IX में आप अभी buying कर सकते हो, अगर इसमें dip मिलता 150 पे, तो फिर आप दुबारा buy कर सकते हो, या फिर आप अभी buy करके, जो बचा हुआ जो आपका capital है, वो बाद में 500 पे आप buy करवा सकते हो, तो यह जो stock है दोस्तों, इसके fundamental में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यह overvalued इसलिए इसमें ज़्यादा गिरावटा रही है, overall अगर मैं summarize करूँ तो Nifty में 17300 एक immediate support है, लेकिन strong support है 17500 का, 17170 जो आज करे लोग की में बात करूँ, उसके बाद हम जाएंगे 17000, 16800 अगर break हो गया, तो बड़ा panic selling आ जाएगा, 15800 तक हम जा सकते, 17500 जब break होगा, तब दुबारा हम all time high की तरफ जाएंगे, 23000 पॉइंट की rally आएगी bank nifty में, दिवाली तक, लेकिन अगर ये level break होगा तो, अगर ये level break नहीं होता है, तो एक बार हम 37500 की तरफ जाएंगे, 36000 अगर break हो जाता है, तो panic selling आ जाएगी bank nifty में, कल के लिए मेरा ये मानना है कि हम marginal gap up य दिखने को मिलेगा, बाकी सारे के सारे stock अपने resistance पर आ चुके, तो market का जो महोले, वो थोड़ा सा range bound, थोड़ा सा sideways रहेगा, तब तक जब तक nifty अपना level cross नहीं करता, so that's it for today, thank you so much guys and thank you for your time, दोस्तों वीडियो को share जरूर कीजिए, और जो भी आपका queries है, जैसे info sees हो, बज Thank you for your time.